अब ट्रेन लेट होने पर मिलेंगे पूरे पैसे इंडियन डिल वे हमारे देश का लाइफ लाइन ग्रहाकों के सुवीधा के लिए भारतिय डिल आए दिन कई नए नए बदलाब करते हैं जानकारी के अनुसार रोजाना करीब एक करोट तीस लाख लोग यात्रा के लिए रेलवे का उप्योग करते हैं हाल ही में हमने कुछ बदलाब करते हुए भी देखा जिसमें रेलवे ने टिकेट पुकिंग और पी एन आर संबंदित नियमों में परिवर्तन किये हैं नए नियम से कनेक्टिंग यात्रा के दोरान ट्रेन लेट होने पर यात्रियों को टिकेट के पूरे पैसे वापस किये जाएंगे नए नियम के मताबिक अब ट्रेन चूटने पर आपकी पैसे का रिफर्ण आसानी से हो जाएगा यानि किसी यात्री ने यात्रा के लिए कनेक्टिंग ट्रेन की टिकेट ली है और उनकी यह ट्रेन चूट जाती है तो उसका पूरा पैसा वापस मिल जाएगा लेकिन इसका लाप तब तक मिलेगा जब पहली ट्रेन ये धारित समय से देरी से स्टेशन पहुँचती है और इस वज़ा से यात्री की दूसरी ट्रेन चूट जाती है रेलवे ने एक अप्रिल से PNR समदित एक नियम में बंदलाव किया है इस नए नियम के मताबिक अग दो टिकेट एक साथ लिंक होते हैं तो एक ट्रेन के लेट होने और दूसरी ट्रेन के छूट जाने पर केवल पहले ट्रेन के पैसे कटेंगे और दूसरे टिकेट का पूरा पैसा रिटर्न होगा गर्मी की छुटी में महज 999 रुपए में करेंगे हवाई सफर एयरलाइन कमपनी आए दिन आप अपने ग्राहकों के लिए नए नए आफर्स लेकर आती है इस बार डोग कोस्ट एयरलाइन इंडिया ने गर्मी की छुटी में खुमने वालों के लिए धमाकेदार ओफर लाया है इस ओफर के ताथ घरे लूप रूट्स पर टिकेट की शुरुआती कीमत सिर्फ 999 रुपए है वही बात करें अंतरास्टिय रूट्स की टिक्टों की तो उसके लिए 3499 से शुरू होती है सस्तर टिकेट के साथ साथ कंपणी ने एरलाइन प्रिपेड एक्सेस बैगे सथा प्रिपेड एक्सप्रेस चेक इन सेवा पर 30% तक की छोड़ दे रही है ताथ ही अगर आप मुविग विग से टिकेट बुकिंग करते हैं तो इस पर आपको 1000 रुपए का कैश बैक भी मिलेगा यहाँ ओफर नौन ट्रांस्फेरबल है यहाँ ओफर आपको 14-16 माई के 20 टिकेट बुक करने पर ही मिलेगी इसके तहाद 10 लाग सीटे रखी गई है तथा 29 माई से 28 सितम पर तक की यात्रा के लिए टिकेट बुक कराये जा सकते हैं हाला कि इजी बैंक डेबीट काड से भुकतान करने पर 10 परतिशत का फ्रेट डिसकाउंट तब मिलेगा जब आप कम से कम 4,000 रुपए का ट्रांजेक्शन करेंगे तो अमेनस न्यूज लाइफ की खपर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से अमेनस इंदी एप डाउन्यूड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद